digestive system, ठीक है, digestive system, digestive system में आज हम आहार नाल, ग्रास नली, ग्रसनी, ये सब और थोड़े से मुख गुहा के में ही जितने भी पार्ट्स पाए जाते हैं उसके बारे में आज हम जानने वाले हैं। किसके अंदर दोस्तों? digestive system के अंदर, ठीक है। पाचन प्रक्रिया, digestive system, पाचन प्रक्रिया, ये हम किसमें देखेंगे दोस्तों? हम अपने में देखेंगे, ठीक है, मनुष्यों में देखेंगे। तो कई चीज़ों के कार्य को एक साथ कर रहने वाली क्रिया को ही हम क्या कहते हैं दोस्तों? सिस्टम। डाइजेस्टिव मतलब पचाना। तो सिस्टम कई प्रकार का होता है। हम हम अगर हम में पाचन का कार्य हो रहा है तो वो एक सिस्टम हो गया। आ, किसी कार्य को संचालन करना वो एक सिस्टम हो जाता है, ठीक है। आप मशीन को किसी तरीके से ऑपरेट कर रहे हो वो भी एक सिस्टम है। तो सिस्टम कई प्रकार के होते हैं। तो इस प्रकार से हम खुद में पढ़ने पढ़ रहे हैं digestive system, पाचन तंत्र, ठीक है। क्या दोस्तों? पाचन तंत्र ये हमें कैसा होता है, किस प्रकार से होता है, डिटेल से जानने वाले हैं। इसमें हम अपने शरीर में पढ़ेंगे तो दोस्तों इसमें हम दो हिस्से पढ़ेंगे, ठीक है। कितने पढ़ेंगे दोस्तों? इसमें हम दो हिस्से पढ़ेंगे। दो हिस्से क्या क्या पढ़ेंगे? पहला पहला आ जाएगा दोस्तों, उसमें क्या आएगा? एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, एलिमेंट्री कैनाल, इसे ही हम दोस्तों बोलते हैं क्या दोस्तों? आहार नाल, ठीक है, आहार नाल, E L E M, spelling आप अच्छे से सुधार कर लिखेंगे, है ना, मेरा बहुत ज़्यादा स्पेलिंग गलत होता है। एलिमेंट्री कैनाल। और दूसरा क्या होगा दोस्तों? Gland. Gland का मतलब क्या होता है दोस्तों? ग्रंथि, है ना। तो इन दोनों के बारे में हम जान जाएंगे। तो दोनों को मिल इन दोनों को मिलाकर ही कि हमारे जो है पाचन की प्रक्रिया वो पूरी हो जाएगी, ठीक है। आहार नाल जो होता है दोस्तों, ये हमारे शरीर में सबसे लंबा लंबी नली होती है, ठीक है। आहार नाल, ये वाली जो एलिमेंट्री कैनाल है, आहार नाल हमारे शरीर में पाए जाने वाले सबसे लंबी नली होती है, ठीक है, सबसे लंबी नली होती है। इसकी जो लंबाई होती है दोस्तों, ये होती है बत्तीस फीट, बत्तीस फीट, जो कि हमारे मुख गुहा से शुरू होती है और ख़त्म कहाँ होती है दोस्तों? एस एनस, मतलब कि गुदा द्वार में, ठीक है, वहाँ जा कर के ये ख़त्म होती है। और किस प्रकार से ये बत्तीस फीट हमारे शरीर में जो अटा हुआ है, कैसे एडजस्ट किया है भगवान, वो सब पता चल जाएगा। मतलब ये थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है शरीर के हिसाब से। आपके शरीर लंबा है तो हो सकता है ज़्यादा ज़्यादा हो जाए, तैंतीस फीट हो जाए, छोटा है तो हो सकता है कि इकतीस फीट हो जाए, उस हिसाब से ये होगा, ठीक है। इसका हिस्सा मुंह से शुरू होता है। तो चलिए मुख मुख से ही इसको हम जान जानते हैं कहाँ से शुरू होता है। मुख गुहा, मुख गुहा, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे दोस्तों हम लोग? Buccal cavity, buccal buccal cavity, ठीक है। इसको हम लोग मुख गुहा को हम लोग किस चीज़ के लिए यूज़ में ला सकते हैं, तो सबसे पहले इसी को इसको हम लोग खाने के लिए यूज़ में लाते हैं। जब हम खाना खाते हैं तो कुछ सेकंड के लिए आप खाने को इस कैविटी मतलब कि गुहा होता है, ठीक है। कैविटी का मतलब गुहा मतलब एक एरिया है, एक आप अपने रूम को भी अगर खाली कर करके कैविटी बना लो तो उसको भी आप गुहा या फिर कैविटी कर सकते हो। उसी प्रकार से हमारा मुंह है जहां आप अपने खाने को थोड़ी देर के लिए अपने इच्छा अनुसार रख सकते हो। मतलब कि अगर एक ही बार पकौड़ा, गर्म पकौड़ा मुंह में डाल देते हो और ज़्यादा गर्म होता है तो उसको आप एक ही बार अंदर नहीं ले जा सकते हो, तो थोड़ा सा जो है मुंह में रख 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 लेते हो, और अगर ज़्यादा ही गर्म हुआ तो फिर कोई नहीं देखता है तो उसको फिर हाथ में निकाल लेते हो, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा दोस्तों, ग्रास नली। क्या आएगा, ग्रास नली, मुख गुहा के बाद। याद रखिए ये सारे जो हैं जितने भी पढ़ रहे हैं ये आहार नाल का है, पूरा नली पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं दोस्तों क्या, ओइसोफेगस, ओइसोफेगस, ठीक है, ग्रास नली। इसकी जो लंबाई होती है दोस्तों ये कितनी होती है, पंद्रह सेंटीमीटर। इसकी लंबाई होती है पंद्रह सेंटीमीटर। ये कहाँ से कहाँ तक होती है, इसको हम इसको हम लोग बोलते हैं क्या, फूड पाइप, ठीक है। फूड पाइप मतलब कि खाना ले जाने वाली नली। ये ज़्यादा लंबी नहीं होती, पंद्रह सेंटीमीटर होती है। ये इसका काम होता है मुख और पेट तक जाएगी। आपका जो मुख गुहा से शुरू हो रहा है वो जाके कहाँ तक, पेट तक, आमाशय तक जुड़ जुड़ जुड़ा रहेगा ये, ठीक है। पंद्रह सेंटीमीटर वाली नली, इसी को बोलते हैं लोग ग्रास नली। लंबाई कितनी होती है दोस्तों, पंद्रह सेंटीमीटर। उसके बाद आएगा क्या दोस्तों, अग्नाशय। क्या है दोस्तों, अग्नाशय। ये पेट वाली नली हो जाएगी आपकी, पेट, ठीक है, पेट जिसको बोलते हैं आप स्टमक। मोटे होते हैं तो आपका स्टमक ही फूल जाता है, तो उसके बाद आप मोटे होते हो, यहीं पर आपका जो है खाना जमा होता है, यहीं पर आपका चर्बी वगैरह यहीं पर जमा होने लगता है, यहीं पर आप फिर मोटे होने लगते हो, ठीक है। यहाँ खाना जो है यहाँ पर कितने देर तक रहता है, चार घंटे। आपके पेट में यहाँ खाना चार घंटे रहता है। उसके बाद यहाँ पर से खाना पचना शुरू हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आएगा दोस्तों क्या, छोटी आंत। छोटी आंत, इसको अपन क्या बोलते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। छोटी आंत बोले तो स्मॉल इंटेस्टाइन। ये जो होता है दोस्तों, खाना पचने के दौरान, आपका खाना पचने के दौरान अग्नाशय के बाद किस में आता है, तो वो आता है छोटी आंत में, ठीक है। इसके ठीक बाद शुरू हो जाता है क्या दोस्तों, बड़ी आंत, बड़ी आंत, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन। अब यहीं पर क्या होता है कि इसी में फिर जुड़ा हुआ होता है क्या, गुहा आपका, मतलब कि एनस, ठीक है, गुहा द्वार। एनस जो है यही बड़ी आंत से सबसे नीचे इस तरीके से जुड़ा होता है, जिसका फिर आपका जब खाना पूरी तरीके से पच जाता है तो जो अपशिष्ट पदार्थ आपके जो पेट में बचे हुए होते हैं वो आपके गुदा द्वार से, गुहा द्वार से बाहर की ओर मलमूत्र के द्वारा निकल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बड़ी आंत में आपकी नली यहाँ आकर के खत्म हो, खत्म हो जाती है। तो इस तरीके से ये कुछ बत्तीस सेंटीमीटर यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इसी, इस, इस पूरे नली को मिला करके, मुख गुहा से बड़ी आंत तक की नली को मिला करके आप लोग क्या बोलेगा दोस्तों, आहार नाल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या शुरू हो जाता है, ग्रंथि। ग्रंथि बोले तो gland. इसका होना हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि आप जब भी खाने को खाते हो तो उसको पचाते हो, चबाते हो, निगलते हो, तो उसको क्या है कि उस खाने को हम सूखे रूप में नहीं ले सकते हैं। हालांकि आप खाने को खाते समय गीले कर लेते हो होगे, लेकिन इसको जो है अंदर से किसी न किसी तरह का एंजाइम दिया जाना चाहिए। खाने को हमारे किसी न किसी तरह का एंजाइम जो है मिलता रहेगा, तभी प्रकार से वो अच्छे से आप उसको चबा पाइएगा, अच्छे से वो डाइजेस्ट हो पाएगा, ठीक है। तो ये नली में जो है एक प्रकार से जूस या एंजाइम छोड़ने का कार्य करता है। कौन? ग्रंथि। तो ये आपकी नली से दूर नहीं रहेगा। आपकी नली में अगर ये जूस या एंजाइम छोड़ा है तो वो आपकी नली में ही सटा रहेगा या वो वहीं कहीं पे वो एडजस्ट रहेगा, उसी में मतलब सटा ही रहेगा, ठीक है। नली से आपकी ये ग्रंथि जुड़ी रहेगी, तो ये आपके खाने को गाढ़ा नहीं होने देगा, पचने में बहुत ज़्यादा सहायता करेगा, ठीक है। तो ये अब देखिए इसमें सीधे एग्जाम्पल शुरू करते हैं। इसमें क्या होगा, मुख के लिए, जैसे आपके मुंह, मुंह में सबसे पहले क्या आ जाएगा दोस्तों, आपके मुंह में, मुख में कौन सी ग्रंथि आएगी, लार ग्रंथि, लार ग्रंथि, ठीक है। तो लार ग्रंथि में यहीं पर आप खाना खा जब चबाते रहते हो तो सलाइवा आपके खाना में मिलता रहता है और उसको आप आसानी से चबाते हो और आसानी से निगल सकते हो, ठीक है। तो ये आपके लार ग्रंथि मुख में पाई जाएगी। उसके बाद आमाशय के पास क्या होता है, आमाशय के पास एक ग्रंथि होती है। आमाशय के पास कौन सी ग्रंथि होगी दोस्तों, आमाशय के ठीक पास होगा दोस्तों क्या, लीवर, ठीक है। आमाशय के ठीक पास क्या होगा, लीवर, और वहीं पर आपका होगा दोस्तों क्या, गैल ब्लैडर। गैल ब्लैडर वो किससे सटा हुआ होगा, लीवर से, ठीक है। गैल ब्लैडर, इसको अपन क्या हिंदी में क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको अपन पित्ताशय, ठीक है। गैल ब्लैडर को क्या कहा जाता है, पित्ताशय। जब आपकी पेट में जब छाला पथरी होता है तो वो आपकी पित्ताशय में ही होता है, ठीक है। आमाशय से नीचे फिर जाएंगे तो उस आमाशय से सट करके नीचे आएगा फिर क्या, पैंक्रियास। पैंक्रियास, इसको आ, हम लोग क्या बोलते हैं, अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय। ये आपके जो है गैल ब्लैडर ब्लैडर पित्ताशय से सटा हुआ रहेगा क्या, अग्नाशय। जब आप लोगों को शुगर वगैरह की बीमारी होती है, शुगर की बीमारी, तो इस स्थिति में जो है आपका अग्नाशय गड़बड़ा जाता है, ठीक है। इस स्थिति में आपका अग्नाशय गड़बड़ा जाएगा। चलिए अब देखते हैं अपन क्या, मुख गुहा को शुरू करते हैं, ठीक है। हमारे हम अब क्या शुरू करेंगे दोस्तों, मुख को, मुंह वाले पार्ट को हम निपटाते चलते हैं, ठीक है।
दिख रहा है कि कैमरा में आ रहा है। चलिए मुख गुहा को शुरू करते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, buccal cavity, ठीक है, buccal cavity. ये जो होती है खाली जगह होती है हमारे मुंह में, जहाँ आप कुछ समय के लिए खाना रख सकते हो, चबाते हो। इसको अपन बांट देंगे किसमें, तीन पार्ट में बांटेंगे। इसके तीन भाग होते हैं। पहला क्या आएगा दोस्तों, लार ग्रंथि। वहाँ पर खाली बता के निकल गए कि लार ग्रंथि क्यों होती है। अब यहाँ पर आएगा इसी में जीवा, मतलब जीभ, ठीक है, और इसी में आएगा क्या दोस्तों, दांत। तो लार ग्रंथि और दांत मेन इसी के बारे में पढ़ना है। जीभ को हम लोग जो है पाचन ग्रंथि में नहीं गिनते हैं, ठीक है, ये इसको हम पाचन ग्रंथि के अंतर्गत नहीं गिनते हैं, ये बस हमारे मुख गुहा का एक पार्ट है। क्यों होता है, ये आपको टेस्ट बताएगा, खाने का टेस्ट बताएगा और थोड़े बहुत सेंसर का काम करता है। इसको हम फाइव ऑर्गन वाले पार्ट में पढ़ लेंगे, ठीक है। तो अभी हम शुरू करते हैं किसमें दोस्तों, दांत से शुरू करते हैं। दांत से चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। तो दांत का जो अध्ययन होता है उसको, दांत का अध्ययन करने, दांत के अध्ययन करने को हम लोग क्या कहते हैं, ओडेंटोलॉजी। क्या क्या कहेंगे दोस्तों, ओडेंटोलॉजी, दांत का अध्ययन ओडेंटोलॉजी, ठीक है। तो इसमें हमारा जो दांत बना होता है, सबसे पहले पूछ सकता है कि हमारा दांत किससे बना होता है, तो ये बना होता है दोस्तों कैल्शियम फॉस्फेट। लेकिन जैसे हम लोग हड्डी वाले पार्ट में पढ़े थे कि कैल्शियम फॉस्फेट जो होता है थोड़ा सा नरम होता है, तो उसे उस हिसाब से अगर हमारा दांत भी पूरा का पूरा अगर कैल्शियम फास्फेट से बना होगा तो ये एकदम अभी के हिसाब से छू के देख लीजिए ठोस नहीं हो पाएगा। तो इसमें जो थोड़ी सी मात्रा में क्या कैल्शियम कार्बोनेट भी मिली होती है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट ये दांत को जो है थोड़ा सा ठोस बनाने के लिए इसमें कैल्शियम कार्बोनेट मिला होता है। इसमें जो है दोस्तों हमारे दांत में दो परतें पाई जाती है, ठीक है। एक अंदर का भाग होता है, दांत में एक अंदर का भाग होता है जो मुलायम होता है, कमज़ोर होता है। अब इसको कमज़ोर होता है, ठीक है, उसको अपन क्या कहते हैं, डेंटाइन, ठीक है। इसको अंदर वाले भाग को अपन कहते हैं क्या, डेंटाइन, जो कमज़ोर वाला भाग होता है। उसके बाद जो इसको ठोस बनाने के लिए, मतलब मजबूत बनाने के लिए जो बाहरी परत एक और चढ़ी होती है उसको हम लोग बोलते हैं इनेमल, ठीक है, इनेमल या फिर इसी को आप लोग बोल सकते हैं इनामेल, एक ही बात है, कुछ भी कहो, इनेमल या फिर इनामेल। ये जो होता है हमारे शरीर में सबसे कठोर परत के रूप में होता है ये हमारे दांत में, ठीक है। इसको अगर कुछ क्षरण कर सकता है, अगर इसको कोई खा सकता है, मतलब इसको अगर कुछ कमज़ोर कर सकता है, तो वो होती है फ्लोरीन गैस। फ्लोरीन गैस हमारे इस वाले परत को बहुत आसानी से क्षरण कर सकती है, ठीक है। जैसे जिस तरीके से अगर आप खाना खा रहे हो तो आपके दांतों के बीच में अगर खाना बच जा रहा है, ठीक है, तो वो समय के साथ क्या होगा कि रासायनिक क्रिया करेगा और फिर वहाँ पर जो है आपका ये बाहर वाला इनेमल वाला पार्ट जो है फिर कमज़ोर होने लगा, जिसके कारण से फिर कीटाणु जो है वो अंदर वाले भाग में, ठीक है, अंदर वाले भाग में कहाँ पर घुस जाएंगे, डेंटाइल वाले भाग में अंदर घुस जाएंगे। उसके बाद फिर आपको जो बेतहाशा दर्द होता है, फिर आप भागते हो डॉक्टर के पास, ठीक है। तो ये आ, कौन कमज़ोर कर सकता है इसको ज़्यादा, फ्लोरीन। इसलिए बोलते हैं कि ब्रश भी बहुत ज़्यादा दो से तीन मिनट तक ही करना चाहिए और बहुत ज़्यादा रगड़ के नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं, फ्लोरीन इसको जो है घिस सकता है, क्षरण कर देता है। हमारे पूरे शरीर में मतलब वयस्क होने तक हमारे शरीर में, हमारे मुख में बत्तीस दांत टोटल अवेलेबल होते हैं, ठीक है। बत्तीस दांत वयस्क होने तक आ जाते हैं। इसमें जो जो होता है दोस्तों बीस दांत, इसमें से जो बीस दांत होते हैं ये टूट कर फिर से बनने को होते हैं। ये मतलब कि बत्तीस में से जो बीस दांत है वो आपके जीवन काल में टूटते भी हैं और फिर वही बीस दांत जो हैं फिर से निकल करके आ जाते हैं। ये जो बीस दांत टूटते हैं इसी को अपन क्या क्या कहते हैं दोस्तों, दूध के दांत, ठीक है। बचपन में ये, ये बहुत ज़्यादा टूटता है, मतलब ग्यारह साल ग्यारह बारह साल तक ये टूटते रहते हैं। तो आ, आप कह सकते हैं कि हमारे जीवन काल में टोटल जो है बावन दांत, ठीक है, बावन दांत गिर कर टूट कर फिर से निकल आते हैं। ये जीवन काल का दांत का कैलकुलेशन है जिसमें आप आता है किसमें, बावन दांत, ठीक है। अब जो एक बार निकल जाता है, ठीक है, जो एक बार निकल जाते हैं मतलब कि बत्तीस में से बीस दांत गिरे और फिर से निकल गए, बच गए कितना, बारह, ठीक है। तो ये बारह जो है एक ही बार निकले हुए हैं, ये दोबारा टूटेंगे तो फिर नहीं निकलेंगे। तो ये जो बारह दांत बच जाते हैं एक ही बार जो निकले हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, मोनोफी मोनोफियो, ठीक है, मोनोफियो डॉट। ये जो बारह दांत हैं जो आपके जीवन काल में अगर टूट गया तो फिर नहीं से निकलने के चांसेस बहुत कम होते हैं। और जो ये बीस दांत फिर जो फिर से निकलते हैं, टूट करके फिर से आपके वयस्क होने तक निकलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं डी फियो, ठीक है, डी फियो डॉट। ये डी फियो डॉट क्या है, ये जो बीस दांत जो टूट करके गिरते हैं और फिर जो इससे जो बाहर निकलते हैं, उगाते हैं, वो होते हैं वो डी फियो दांत, ठीक है। ये दांत की दो प्रकार की कैटेगरी हो गई, दांत की दो प्रकार की कैटेगरी। अब इसको हम लोग किस प्रकार से इसका वर्गीकरण कर सकते हैं दोस्तों, तो उसमें पहला हम लोग इसको बांट सकते हैं कि बनावट के आधार पर, बनावट के आधार पर इसको हम लोग बांट सकते हैं। चलिए अब कैसे बांटेंगे देखते हैं। बनावट के आधार पर सबसे पहले आता है दोस्तों इंसीजियर। क्या आएगा, इंसीजियर। अपन दांत को बांट रहे हैं, ठीक है, इंसीजियर। इंसीजियर वाला भाग क्या करता है, ये काटने का काम करता है। आपके जो सामने वाला भाग होगा, देखते हैं यहाँ पर फिगर बना बनाने का ट्राई करते हैं इंसीजियर का।
ये कुछ इस तरीके से चार दांत लेते हैं सामने के। ये जो सामने का दांत हो गया, ये आपका चार दांत, ये इंसीजर वाला भाग है, ठीक है। ये आपके काटने का काम करता है। ये अगर ये चार ऊपर और ये चार नीचे, टोटल जो इसकी संख्या होती है दोस्तों कितनी, आठ होती है। इसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इंसीजर। इसके बाद आता है क्या, केनाइन, ठीक है, केनाइन। ये क्या होता है, केनाइन जो होता है ये नुकीला होता है, ये नुकीला होता है, ये फाड़ने का काम करेगा। जैसा कि जानवरों में अगर ये केनाइन होगा तो ये थोड़ा बड़ा होगा और ज़्यादा नुकीला होगा और ज़्यादा काम का होगा। क्यों? क्योंकि जानवरों को क्या है कि मांस खाना आता है, मांस फाड़ना आता है, ठीक है। तो ये आप भी अगर मीट खाते हो तो इसी दांत से आप, आप मांस को जो है फाड़ते हो। उसके बाद आएगा क्या दोस्तों, प्री मोलर, ठीक है। प्री मोलर कुछ इस तरीके से बड़े बड़े होंगे, थोड़े से बड़े बड़े होंगे। केनाइन के बाद ये थोड़े प्री मोलर होंगे, ठीक है। ये केनाइन के ऊपर मतलब कि केनाइन के बाद सट के ही उसमें थोड़े बड़े दांत होते हैं और थोड़े चौड़े दांत होते हैं, ठीक है। ये प्री मोलर, ये जो है आपके खाने को मतलब चबाने का, पीसने का काम करता है, ठीक है, प्री मोलर। और उसके बाद जो होता है दोस्तों क्या, मोलर, ये थर्ड स्टेट का दांत होता है मोलर। मतलब बहुत कम लोगों में, मतलब ऐसा नहीं है कि ये पूरे सारे इंसान प्रजाति में ये दांत जो है निकल ही आएंगे, किसी किसी में मरने तक नहीं निकलते हैं और किसी किसी में ज़्यादा से ज़्यादा बाईस साल की उम्र तक ये निकल जाते हैं। और ये ये सारे दांत जब निकलते हैं तो बेतहाशा दर्द होता है, हफ्ता दस दिन जो है आप ठीक से खाना पीना नहीं खा पाओगे, इतना ज़्यादा इसमें दर्द होता है, ठीक है। चलिए यहाँ नाम लिख दिए हैं केनाई, ठीक है। उसके बाद पहले इंसीजर से शुरू करेंगे, फिर नुकीला वाला केनाई, उसके बाद जो चौड़े दांत होते हैं जो अपने खाने को पीसने का काम करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, चर्वणक, ठीक है, चर्वणक। इस ये पहले आता है इसलिए इसको बोलते हैं अग्र चर्वणक। उसके बाद जो आता है ये थर्ड मोलर इसको कहते हैं, ये थर्ड मोलर, ठीक है। ये बहुत मतलब कम चांस होते हैं कि सब में निकल जाए, मतलब नहीं होता है। अगर निकल गया तो फिर होता है दर्द, दर्द प्री मोलर में भी होता है, लेकिन जो मोलर में होता है वो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उसमें महीना भर लग जाता है किसी किसी को दांत निकलने में, पूरे आपके चमड़ी को, मांस को एकदम मतलब फाड़ के निकलेगा पूरा के अंदर ना, ठीक है, मसूड़े को पूरा फाड़ करके निकलता है, इस वजह से इसमें बहुत ज़्यादा दांत होता है, दर्द होता है। उसके बाद देखिए इंसीजर जो होता है, ये सामने का चार दांत, ये हमारे नाक के ठीक नीचे होता है, छू करके देख लो, ठीक है, इसको, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, नोज टीथ, क्या कहते हैं दोस्तों, नोज टीथ, ठीक है। इंसीजर जो है हमारे नाक के ठीक नीचे होता है, इस इसी कारण से नोज टीथ कहते हैं, इसी को आप लोग स्माइलिंग टीथ भी कहते हैं। उसके बाद जो आता है दोस्तों ये केनाई, ये वाला नुकीला वाला केनाई वाला जो दांत होता है ये आपके आँख के नीचे होता है, ठीक है। क्या होता है ये आँख के नीचे, आँख के नीचे होने का कारण इसको क्या बोलते हैं आप लोग, आई टीथ, क्या कहेंगे दोस्तों, आई टीथ। उसके बाद आता है प्री मोलर, और उसके बाद आखिरी में आता है प्री मोलर से सटा हुआ क्या, मोलर, ये आपके गालों से सटा हुआ होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं दोस्तों, चिक टीथ, ठीक है, चीक टीथ ये आपके गाल से सटा हुआ होता है, ठीक है, अंदर डाल करके देख लो। और मोलर जो होता है आखिरी मोलर, इसको हम लोग कहते हैं क्या, विजडम, विजडम टीथ, ये आखिरी मोलर वाली जो थर्ड डिग्री में निकलेगा, थर्ड पार्ट में, लेकिन वो बहुत कम निकलता है, ठीक है। तो ये इसको हम लोग बोलते हैं क्या, विजडम टीथ। तो हमारे मुंह से जो लार निकलती रहती है दोस्तों, वो दो तरीके से काम करती है। एक तो हमारे खाने को सलाइवा देती रहती है, जिससे आप उसको अच्छे अच्छे से उलट पलट करके चबा सकते हो। दूसरा होता यह है कि दिन भर में जब आप चौबीस घंटा में कुछ नहीं तो आप सोलह अठारह घंटा जग जाते हो, उस सोलह अठारह घंटा में आप कुछ भी खाते रहते हो तो आपका खाना जो है आपके दांतों में चिपकता नहीं है। क्यों नहीं चिपकता है कि ये लार जो है आपके दांतों के ऊपर में एक तरह का फिल्म फिल्म की एक परत चढ़ा दी होती है, ठीक है। तो उसी कारण से आपका जो है ये दांतों का हिस्सा जो है चिकना और साफ बना रहता है दिन भर, गंदे नहीं होते हैं। वहीं अगर रात में आप फिर कुछ घंटे सो जाते हो तो फिर वहाँ आपको आ, क्या कि सलाइवा की आगे पीछे ऊपर नीचे जाने का जगह नहीं बचता है, आप उसको अपने हिसाब से तैरा नहीं पाते हो, सलाइवा की जगह जम जाता है, ठीक है। तो उसी रात को ही क्या होता है कि आपके जो है दांतों में कीड़े ज़्यादा अटैक कर सकते हैं, लेकिन दिन में जो है दांत में कीड़े अटैक नहीं कर पाते हैं, बस यही कारण है। अब देखिए इसको दांत को निकालने का सूत्र पूछता है कि आपको दांत है तो कैसे इसको निकालेंगे। तो दांत को निकालने का एक ही साइंटिफिक सूत्र है, वो है क्या, एक बटा चार। अब इसको कैसे बांटेंगे, देखिए ये ये जो दांत दिख रहा है यही नीचे का भाग भी है समझ जाओ, और यही ऊपर का भी भाग है। सोलह दूनी बत्तीस आपका दांत कंप्लीट हो गया। अब जो दांत राइट में है वही दांत लेफ्ट में भी है, ठीक है। तो एक जगह आठ बज गए, अब इधर आठ बज गए, तो हम खाली पढ़ेंगे बीच वाले को खाली पढ़ लेंगे, तो बीच वाले पढ़ लेंगे को भी पढ़ लेंगे तो एक बटा चार गिन देंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे सूत्र है देख लीजिए, incisor, canine, premolar, molar, same ही होगा यहाँ पर नीचे भी, इंसीजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर। अब इसको कैसे निकालेंगे देखिए, ठीक है। अब इसको निकालेंगे कैसे, ये देखिए कैमरा, हाँ, अब इसको निकालते कैसे हैं देखो। अगर वयस्क बच्चों में एडल्ट है, मतलब वयस्क हो गए हैं, ठीक है, बढ़ोतरी में, तो उस समय आप गिन लीजिए कितना, प्री मोलर केनाइन को गिन सकते हैं दो, फिर आप सॉरी सॉरी इंसीजर को गिन सकते हैं दो, चार में से दो गिन सकते हैं, बीच में बांट दिए हैं, ठीक है, खाली लेफ्ट साइड को ले रहे हैं। और उसके बाद आप केनाइन को एक साइड का ले, ले सकते हैं कितना, एक, फिर आप प्री मोलर को ले सकते हैं दो, और उसके बाद आखिरी में ले सकते हैं कितना, तीन, सेम वैसे ही ऊपर यहाँ पर भी लेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से एक बटा चार से काट दीजिएगा तो उसका फिर आपका मान आ जाएगा। वैसे ही आप बच्चों में ले लेंगे, बच्चों में जब लेंगे तो सेम लेंगे, लेकिन उसमें जो है वो लोग में प्री मोलर जो है नहीं निकला होता है, आखिरी में निकलना शुरू होता है। बच्चों में पहले मोलर निकलेगा दूध के दांत वाले में, उसके बाद जो है प्री मोलर निकलेगा, उसमें एक कम होता है बच्चों में। इस तरीके से ये हम दांत का निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज जो है buccal cavity को यहीं पर एंड करते हैं। दांत buccal cavity ही पढ़ते पढ़ते हम लोग जो है थोड़ा लार ग्रंथि को भी इसी में ऐड कर लिया, ठीक है। इसलिए मैं लार ग्रंथि को पहले लिखने के बाद भी बाद में बताया हूँ, दांत को पहले बताया हूँ, ठीक है, क्योंकि दांत के अंदर ही अपन लार ग्रंथि को भी एडजस्ट कर दिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और जय हिंद।